नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल महादेव योगी पर आज हम बात करेंगे पतंजली के और से आने वाली अविपतिकर चूर्न के बारे में अविपतिकर चूर्न बहुत सारी कंपनिया बनाती है बैदेनाथ हमाले या वगरे बहुत सारी कंपनिया बनाती है प्राइस सबकी अलग-अलग है जैसे अब देखेंगे तो यह 100 ग्राम की पैकिंग में आता है जिसकी कीमत 47 रुपए है यही आप दूसरे ब्राइंड में जाएंगे तो 120 ग्राम में 195 रुपए तक भी प्राइस है और क्वालिटी कुछ खास चेंज नहीं है खास करके इस अविपत्तिकर चुरना और दूसरी कंपनियों की लग-बग एक जैसे क्वालिटी सेम ही है यह मान सकते हैं और कीमत में काफी फरक है कुछ आउशेदियों में दूसरे ब्राइंड के थोड़े से ज़्यादा बहतर भी आते है कुछ आउशेदियों में पतंजली के ज़्यादा बहतर आते है तो यह जो अविपत्तिकर चुरने वो लग-बग quality में एक जैसे है और कीमत में बहुत ज़्यादा फरक है तो आप इसको देख कर लेजिए आज की वीडियो में हम जानेंगे अभी पित्तिकर चूर्ण के क्या है फाइदे क्या है नुकसान इसका इस्तमाल किसे करना है किसे नहीं करना है कब करना है कैसे करना है इन सब के बारे में डिटेल्स में तो चलिए शुरू करते है तो दोस्तों अभी पित्तिकर चूर्ण जो है वे पित्त और अमल पित्त की समस्या में कापी उप्योगी वाना जाता है यह स्पेशली बनाया तसमयारें के लिए पित्ते के कारण भी बहुत सारी प्रकार की बिमारे यह आ जाते हैं। इस प्रकार की जिनको भी समझ से आती है उनके लिए आउशेदी बहुत ही बेश्ट है हाला कि ऐसा नहीं कि इसको आपने लेना शुरू के और आज ले और कल रिजल्ट मिल जाएंगे थोड़ा सा धीरे रिजल्ट मिलते हैं लेकिन मिलते जरूर है तो इसको यह नहीं कि दो-तीन दिन में यूज करेंगे और आपको एक दम से ठीक हो जागे इसको थोड़ा लंबा यूज कीजिए इसको आप पूरा खतम होने तक भी यूज करेंगे तब भी कोई प्रॉब्लिम नहीं है इसमें कई सारे आउशेदियों का इस्तिमाल किया गया है जैसे सौंट बगरे आप सबसरेंगे कि यह गरम आउशेदिया है कुछ ठंडी भी आउशेदिया इसमें मिलाई गई है लेकिन आपके जो पाचन ख्रमता है जो अगनी है आपके शरीर की उसको भी इंपरू करता है तो एससे पित्त तो शांत होता ही खाना पचाने के ख्रमता भी इससे बढ़ जाती है इसके अगर हम डोस की बात करें तो तीन से पांच ग्राम दिन में दो बार लेना है खाना खाने के बाद इसको आपको गरम पानी के साथ नहीं लेना और दूद के साथ भी नहीं लेना इसको लेना है नॉर्मल पानी के साथ कुछ condition में कुछ patient को खाना खाने से आदा घंटा पहले भी normal पानी के साथ दिया जाता है कुछ condition में खाना खाने के बाद भी दिया जाता है वैसे तो पतंजली वालों का कहना है कि खाना खाने के बाद ही ले लीजे कुछ condition में होता है जो अगर कोई अलग problem है तो चिकिसकी सला लेकर आप ले सकते हैं कुछ condition में हम खाना खाने से पहले भी बताते हैं लेने के लिए लेकिन वैसे नॉर्मली खाना खाने के बाद नॉर्मल पानी से लेना है गरम पानी से नहीं लेना इसको तो दोस्तों ये थी कुछ जानकारी अवविप्तिकर चोर्ण के बारे में इसी प्रकार से और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजे इस वीडियो को लाइक कीजे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजे सबस्तर रहरे, मस्तर रहरे, धन्यवाद